स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन है the acceleration due to gravity near the surface of a planet of radius R and density D is proportional to. देखिए पहले तो यहाँ पर एक हम लोग अर्थ सपोज कोई भी प्लेनेट हो सकता है, अर्थ ही नहीं कोई भी प्लेनेट हो सकता है, तो एक प्लेनेट हम लोग यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं और इस प्लेनेट का जो भी यहाँ पर radius है वो radius हमको लेना है आर, तो radius इसका आर लेना है, साथ ही साथ इसका density d लेना है, density d लेना है, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो इसके सरफेस पे acceleration due to gravity का वैल्यू होगा वो कितना होगा या फिर किसके प्रोपोर्शनल होगा, यही हमारा क्वेश्चन है। तो तुमको जैसे पढ़ाए थे हम तो उसमें बताए थे कि जी का वैल्यू होता है G M by R square, ठीक है, जहाँ पे जी क्या होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, एम क्या होता है मास ऑफ द प्लेनेट या मास ऑफ द अर्थ, और आर यहाँ पे होता है radius. तो देखो एक फार्मूला जानते हैं हम लोग कि density is equal to mass by volume. तो अगर हम लोग सपोज करो कि मास निकालना चाहते हैं तो density इंटू वॉल्यूम लिख सकते हैं, ठीक है, और density d दिया हुआ है क्वेश्चन में, साथ में वॉल्यूम अगर ये स्फीयर मान लिया जाए जिसका radius r है तो इसका वॉल्यूम क्या होता है four by three pi R cube. तो जहाँ पर इस क्वेश्चन इस फार्मूला में, ये फार्मूला हम पहले आपको acceleration due to gravity पढ़ाते टाइम बताए थे कि acceleration due to gravity किसी प्लेनेट के सरफेस पे G M by R square होता है। तो यहाँ पे हम जी का वैल्यू और एम का value D by D into four by three pi R cube upon R square ये सब रख देंगे, ठीक है। देखो यहाँ नीचे आर स्क्वायर है, ऊपर आर क्यूब है, तो एक आर कटेगा एक आर बचेगा, तो G into D into four by three pi into R. तो ये देखिए अब इस इक्वेशन को जब हम निकाल दिए हैं, सेम इसी को कन्वर्ट कर दिए किसमें, अलग तरह के फॉर्मेट में, ताकि जो ऑप्शन है उसके अनुसार बात कर सके। तो यहाँ पर देखो ये यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, इसका वैल्यू तो चेंज नहीं होगा, साथ में फोर बाई थ्री पाई ये भी क्या रहेगा कांस्टेंट। तो जी यहाँ पर डी के और आर के दोनों के प्रोपोर्शनल है, तो G is directly proportional to the product of density and radius. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Thank you so much for watching.